वेलकम बैक फ्रेंड, दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में बात करेंगे Uttar Pradesh police जो खाली सीट है जिसकी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में हो रही है, तीन भर्तियां उसमें हैं, आपको बताते रहें एक एक करके। 2015, 41,520, 49,568, तीनों भर्तियों की सुनवाई एक साथ होनी है। और बहुत से बच्चे हैं कंफ्यूज हो चुके हैं, कह रहे हैं सर डेट चेंज हो गई है और हम चेक किए हैं डेट चेंज हो गई, लेकिन आपको वास्तविकता क्या चीज़ है उसको हम बताने वाले हैं, सारी चीज़ें आपको ऑफिशियली दिखाने वाले हैं, ठीक है। और काउंटर में क्या सारी चीज़ें आई उसको अच्छे से जानने के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ। बोले थे वीडियो आ जाएगी लेकिन लेट हो गया, वीडियो नहीं आ पाई, आज वीडियो अपलोड हो रही है, तो वीडियो को अच्छे से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। बहुत ही मेन मेन पॉइंट को लिया गया इसमें और जल्दी से वीडियो को समाप्त कर देंगे बता के, ठीक है। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है तीनों के लिए, 41,520, 49,568, 2015 merit Bharti. ज़बरदस्त वीडियो है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका डाउट क्लियर करते हैं कि ये जो सुनवाई होने वाली 8 तारीख को, 8 फरवरी को, क्या है डेट टल गई है। बहुत से बच्चे बोल रहे हैं 4 मार्च को डेट हो गई है और बहुत से बच्चे परेशान हो गए हैं, सर बता दीजिए डेट चेंज हो गई है, 4 मार्च को हो गई। तो भैया सबसे पहले आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे देखिए, सबसे पहले डाउट आपका क्लियर कर दे रहे हैं जो हल्ला मार दिए सब लोग। यहाँ पे देखिए नौ बज के इकतालीस मिनट, क्या नौ बज के इकतालीस मिनट पे अभी स्क्रीनशॉट लिया हूँ, ठीक, जाके चेक भी कर सकते हो, अभी भी स्टेटस वही दिखा रहा है, ठीक है। नौ बज के इकतालीस मिनट की स्क्रीनशॉट लिया हूँ और यहाँ पे देखिए विपुल भाई आपको दिख रहे होंगे इकतालीस हज़ार पाँच सौ, इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस का लीड कर रहे हैं, ठीक है, 41,520 Uttar Pradesh police. Diary number इनका देख लीजिए 22724 है, ऑब्लिक 2021 है, सर्च कर सकते हो डायरी नंबर के हिसाब से, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखिए डेट, यहाँ पे देखो कंफ्यूजन बिल्कुल मत होना, डेट आपको ऑफिशियली दिख रही है यहाँ पे देखो, इसलिए हम आपको बनाना ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया था। यहाँ पे देखो 8/2/2022 डेट वही है, डेट चेंज नहीं है। बहुत से बच्चे वैसे आपको मज़ा ले रहे होंगे, वैसे बता रहे होंगे, ठीक है। तो कन्फ्यूजन बिल्कुल मत होना, SMART study पे जाके बोल देना, वहाँ पे सर बताए हैं 8/2/2022 को डेट दिख रही है, जो कि ऑफिशियल है, फाइनल इसी डेट को होगी, ठीक है। डेट नहीं चेंज हुई है, फाइनल इसी दिन होगा, क्लियर। 8 फरवरी को डेट आपको पता चल गया होगा। एक स्क्रीनशॉट है और दूसरा स्क्रीनशॉट और आपको दिखाते हैं। यहाँ देखिए अगला स्क्रीनशॉट है, देखो नौ बज के इकतालीस मिनट सेम वही, ये है 2015 बच्चों के लिए। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए इनका भी डेट वही दिख रहा है, आपको दिख रहा होगा 8 फरवरी 2022, क्लियर। दो अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। एक और दिखाते हैं आपको, यहाँ पे देखो विकास, विकास जाट शामली से हैं, लीड कर रहे हैं 49,568 को, ठीक है, 49,568 के इनके डेट देख लीजिए, सेम डेट सबके दी है, चेंज बिल्कुल भी नहीं, आप लोग परेशान हो गए हो। यहाँ देखो 8/2/2022 को ही सुनवाई होगी, मतलब तीनों की भर्ती की सुनवाई, तीनों भर्ती की सुनवाई, तीनों भर्ती की सुनवाई एक साथ होगी, 8 तारीख को होगी, 8 फरवरी को, ठीक है। 2015 merit Bharti, इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ, तीनों की सुनवाई एक साथ होनी है। सीट इसकी इसमें खाली है 2015 मेरिट में सीट खाली है, याद रखना। 2015 मेरिट भर्ती में सीट टोटल खाली है पैंतीस सौ अट्ठाईस सीट खाली है इसमें, ओके, ये भी जान लीजिए। इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस में, इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस में पाँच हज़ार दो सौ बानवे सीट ऑफिशियल खाली है। उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ में नौ हज़ार सात बाहर बच्चे हैं, इसमें सीट खाली है चौंसठ सौ प्लस सीट खाली है इसमें, ठीक है, चौंसठ सौ कुछ है लेकिन चौंसठ सौ प्लस है, ओके। तो इतना ऑफिशियली आपको दिख रहा होगा, पूरा डाटा भी बताते चल रहे हैं। इतने पे आपको जॉब मिलेगी, आपकी फाइनल जब जीत हो जाएगी इतने बच्चों को जॉब मिलेगी जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ठीक है। इतना क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। अब आपको बताते हैं काउंटर में जो सारी सबमिट की गई सारी चीज़ें उसके बारे में बताते हैं, फिर और पॉसिबिलिटी क्या बनती है उसके बारे में बता देते हैं। काउंटर के आने के बाद अब अपनी तरफ से तैयारी क्या चीज़ हो रही है उसके बारे में आपको बताने वाले हैं। चलते हैं, ले चलते हैं आपको काउंटर पे, उसके बारे में आपको बताते हैं। यहाँ पे देखो गवर्नमेंट ने जो 18 पेज का काउंटर सौंपा है उसके बारे में पूरा एकदम निचोड़ आपको बता दे रहे हैं क्या क्या सारी चीज़ें हुई है, ठीक है। आपको बता दे रहे हैं 18 पेज का है, 18 पेज का काउंटर आया हुआ है, उसमें क्या क्या सारी चीज़ें हुई हैं उसके बारे में बता रहे हैं एक एक। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के जज साहब आदेश दिए थे जिस पे मैं मतलब इशू हुआ था नोटिस, वो प्रश्न किए थे कि भैया इसमें कटाव कैसे आप बनाए हैं, किस वजह से बनाए हैं, कटाव कैसे डिसाइड किए हैं, उसके बारे में उन्होंने प्रश्न पूछा था, ठीक है। खाली सीट के बारे में प्रश्न पूछा था, जो कि इसका Bharti board की तरफ से कोई जवाब नहीं आया। कहने का मतलब है जो प्रश्न भर, मतलब जो प्रश्न सुप्रीम कोर्ट के जज साहब पूछे थे उसका इन्होंने जवाब नहीं दिया है। जाहिर सी बात है अगर प्रश्न किए हैं सुप्रीम कोर्ट के जज साहब उसका जवाब देना होगा। जवाब ये क्यों नहीं दिए? क्योंकि इनके पास कोई ठोस जवाब नहीं था, इसलिए जवाब नहीं दिए। सबसे बड़ी हार वहाँ पे हो रही है इनकी, क्योंकि जब ये कटाव के ऊपर पूछे थे कटाव आप कैसे डिसाइड किए हैं, किस बेस पे बनाए हैं, तो इनके पास कोई जवाब नहीं था। मतलब कि इनका जो काउंटर सौंपे हैं इनका मतलब जवाब है ही नहीं, उसमें कोई जिक्र नहीं किया गया। सबसे बड़ी पॉइंट इनका वीक पॉइंट यहाँ पे मिला, जो कि हमारे वकीलों ने अच्छे से कैप्चर कर रखा है बच्चों के जितने सारे हैं, ठीक है, कैप्चर किए, जो कि सबसे बड़ी इनकी कमी यही है क्योंकि इनको जवाब अच्छे से दे नहीं पाए। और एक केस जज साहब ये भी बोले थे, एक ही आपको पता है एक रिट पड़ी हुई थी और वहाँ पे Bharti board की तरफ से बोला गया था और सरकार की तरफ से कि हम भर्ती करेंगे, ठीक है, तीस हज़ार हर साल भर्ती करेंगे बच्चों को, Uttar Pradesh police में कमी है, ठीक है, आरक्षी की। तो भैया तीस हज़ार बोले थे लेकिन तीस हज़ार हुआ नहीं। क्यों? क्योंकि इनका जब दो हज़ार इनकी सरकार बनी थी, जब योगी जी की सरकार बनी थी, भर्ती थी मेरिट बेस वाली, वो तो अखिलेश जी की थी। उसके बाद फिर मुख्यमंत्री योगी जी आए, उसके बाद ले आते हैं इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं इनकी वैकेंसी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ। इन्होंने जेल वार्डर का जिक्र कर दिया, तब तो इनकी सरकार भी नहीं बनी थी, ये तो अखिलेश वाली वैकेंसी थी। क्लियर, इससे कोई लेना देना नहीं।
ये वैकेंसी कौन कराएँ, इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, ओके, इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस प्लस उनचास हज़ार, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ, यही वैकेंसी आपको दिख रही होगी। और एक मान लीजिए, अ, यू पी एस आई का, ये भी इंक्लूड है इसमें, मतलब यू पी एस आई को बता दिए, ठीक। इतनी सारी कराए हैं तो भैया हर साल बात किए थे तीस हज़ार निकालने की, ठीक है, तीस हज़ार हुई थी बात कि हर साल हम जॉब निकालेंगे तीस हज़ार, तो तीस पंचे देखो तीन पच्चीस पंद्रह, लगभग डेढ़ लाख हो रहा है। डेढ़ लाख तो वैकेंसी नहीं आती, दिख नहीं रही है, लगभग तीस पैंतीस हज़ार वही कम है। तो हमको लग रहा है जो छब्बीस हज़ार है यही लास्ट में निकाल के पूरा कर रहे हैं। जो कि सोचो जब इनकी वैकेंसी आई हुई थी अठारह में, अठारह में अठारह बी में, ठीक है, वही उसी साल में दोनों वैकेंसी आ गई। फिर उसके बाद उन्नीस खाली चला गया पूरा, बीस पूरा खाली चला गया, इक्कीस पूरा खाली चला गया। कहने का मतलब है इतने साल गैप हो गए। सोचो जब इतने साल जब गैप हो गए, उन्होंने साफ साफ हलफनामा में बोला था कि भैया हम तीन सा, मतलब तीस हज़ार बच्चों की ब-, मतलब भर्तियाँ करेंगे, तीस हज़ार बच्चों के हर साल लेंगे, ठीक है, तीस हज़ार यानी आरक्षी पुलिस की भर्ती होगी, क्लियर। जो कि भर्ती नहीं कंप्लीट होती है क्योंकि उन्नीस खाली गया, बीस खाली गया, तब यहाँ पे एक पॉइंट ए, ए सबसे बड़ा बिग पॉइंट हुआ, यहाँ पर भी इनकी हार हो रही है, ठीक, ये भी पॉइंट है सबसे बड़ा। और इसमें बात कही गई थी कटाप के ऊपर, कटाप के ऊपर बता चुके, उसमें जवाब नहीं आया और इसमें जवाब नहीं, दो क्लियर हो गया। और इसमें बात किए थे कैरी फॉरवर्ड के ऊपर, तो कैरी फॉरवर्ड के ऊपर इन्होंने बात की है, लेकिन जिस तरीके से बात करना चाहिए उस तरीके से इसे बात नहीं हुई, जिक्र हुआ है कि कैरी फॉरवर्ड नियम है। जाहिर सी बात है जब उसमें नियम है तो इन्होंने नियम को भी जिक्र कर दिया है, ठीक है। मतलब कि जो नोटिस जारी हुआ है, काउंटर जारी हुआ है अठारह पेज का, उसमें मतलब कैरी फॉरवर्ड का जिक्र है, लेकिन ये जिक्र नहीं है, मतलब इसमें कैरी फॉरवर्ड का नियम है लेकिन उसमें ये नहीं बताया गया है कि कैरी फॉरवर्ड वैकेंसी को हम कर दिए हैं। उसमें ये बोला गया है कि हम कैरी फॉरवर्ड को मतलब कैरी फॉरवर्ड को क्या वैकेंसी, मतलब सरकार की तरफ से Bharti board वाले बोले हैं कि हम इसको कर दें, मतलब कैरी फॉरवर्ड कर दें, कैरी फॉरवर्ड करके मतलब उनचास जो नई वैकेंसी आई उसमें ऐड कर दें। सोचो जब कैरी फॉरवर्ड के करने की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब जो है कि आपकी जो वैकेंसी है एकदम सेफ है, एकदम क्लियर है, अभी पूरी की पूरी सीट आपकी धरी हुई है, ये भी आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। सिर्फ कैरी फॉरवर्ड में इसमें बोला गया है कि हम इस वैकेंसी को कैरी फॉरवर्ड कर दें, जो कि सरकार की तरफ से ये बोला, मतलब उनको बोला गया है Bharti board की तरफ से। तो जाहिर सी बात है आपकी वैकेंसी एकदम खाली है, एकदम सेफ है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पूरी की पूरी भर्ती आपकी मतलब जो खाली सीटें हैं सब एकदम सुरक्षित रखी हुई हैं, ठीक है। ये भी आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पे देखिए पूरा यहाँ पे अच्छे से जज साहब को गुमराह किया गया है कि भैया हम यहाँ पे देखो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस को नोटिफिकेशन निकाल दिए हैं, उसमें से सिविल पुलिस है तेईस हज़ार पाँच सौ बीस, जिसमें से पीएससी वाले कैंडिडेट अठारह हज़ार, टोटल वैकेंसी है इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस। उसके बाद ये सारी चीज़ें हुई, हम रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिए हैं अठारह दो दो हज़ार उन्नीस को ये भी इनका क्लियर हो गया, सिर्फ यही इसमें दिए हैं। फिर यहाँ देखिए पॉइंट नंबर तेईस में देखिए, उसके बाद इसमें बोले हैं कि सोलह ग्यारह दो हज़ार अठारह को इकतीस हज़ार तीन सौ साठ पोस्ट सिविल की और अठारह अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार तीन सौ आठ पोस्ट जो है पीएससी की, जो कि अठारह हज़ार दो सौ आठ रहना चाहिए, गलती हो गई इनसे, ठीक है, पीएससी की इनसे गलतियाँ बहुत होती हैं। फिर टोटल पोस्टों की संख्या है उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ कि भैया इसका भी रिजल्ट आया था दो तीन दो हज़ार बीस को, ये भी हम कंप्लीट करवा दिए, ठीक, इकतालीस हज़ार के बाद ये कंप्लीट करवा दिए, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ का कंप्लीट करवा दिए। इसमें ये नहीं बोला गया कहीं पे आपका वैकेंसी को कैरी फॉरवर्ड कर दिया गया, इसमें बोल भी नहीं सकते। जब इकतालीस हज़ार आपको पता होगा इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस की वैकेंसी आई हुई थी, सोचो इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस की जब वैकेंसी आई, कैरी फॉरवर्ड इनका नियम गलत है, क्यों? क्योंकि उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की उसी साल आ गई, ठीक है, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ। जब इसका रिजल्ट भी फाइनल डिक्लेयर नहीं हुआ था, जब इसका मेडिकल ही नहीं हुआ था, तब तक ये वैकेंसी आ गई। तो कैसे कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं कि और कैसे बोल सकते हैं वहाँ पे, इसमें बहुत ज़बरदस्त फंसे हुए हैं, इसमें बोल ही नहीं सकते, क्योंकि जब इकतालीस हज़ार पाँच सौ भर्ती आई इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस की, तब उसी साल में उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की वैकेंसी आ गई। तो इसमें जो बच्चे फेल हुए तो कैरी फॉरवर्ड कैसे कह सकते हैं कि कैरी फॉरवर्ड हम कर दिए? कैसे इनको पता कि जब आप मेडिकल में बच्चों को मेडिकल कराए नहीं, तो कैसे आप कह सकते हैं कि इसमें कितने बच्चे फेल हैं, हम जो कि वैकेंसी कैरी फॉरवर्ड कर चुके हैं, जो कि मेडिकल हुआ नहीं, फाइनल रिजल्ट आया नहीं, तब तक वैकेंसी आ गई। तो इनका भी ये नियम गलत हो गया, ये भी वकील अच्छे से इसको भी रीड कर चुके हैं, ये भी पॉइंट ज़बरदस्त है, इस पर भी जीत आप लोग को मिलने वाली है। क्लियर, दो वैकेंसी क्लियर हो गए, इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ। बाकी दो हज़ार पंद्रह की बात करते हैं, थोड़ा सा अलग है, वो भी साथ में ही होना है, फैसला उसका साथ में ही होगा, वो भी एकदम सब कुछ सुरक्षित है, ठीक है। अभी इसकी बात करें इकतालीस और उनचास की, जो कि सबसे ज़बरदस्त पॉइंट है, सबसे बड़ा बेस है। पॉइंट नंबर चौबीस में देखते हैं। देखिए पॉइंट नंबर चौबीस में काउंटर में क्या बात कही गई है, इसमें बोला गया पाँच हज़ार आठ सौ पाँच जो पद थे जेल वार्डर फायरमैन के, हम उसको भी वैकेंसी को कंप्लीट करवा चुके हैं, ठीक है। एक सात दो हज़ार इक्कीस को रिजल्ट इसका आया था। एक कुल मिला के सारी चीज़ें, अब एक और बता दें आपको, बताते कहानी इनकी। उसके पॉइंट नंबर पच्चीस में देखो काउंटर में क्या बात कही गई है, इसमें ये भी जोड़ दी है कि एक वैकेंसी जो है उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस को हम निकाले हुए हैं, मतलब उनतीस नौ दो हज़ार मतलब दो हज़ार इक्कीस ऑलरेडी से हम एक वीडियो में आपको बता चुके थे कि जो नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है आपका उनतीस नौ दो हज़ार इक्कीस को भर्ती उसमें दिखाए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए छब्बीस हज़ार दो सौ दस ये है सिविल की, और वहाँ पे देखिए एक सौ बहत्तर पद हैं फायरमैन की। टोटल पदों की संख्या है, टोटल पदों की संख्या है छब्बीस हज़ार तीन सौ तिरासी पदों की संख्या है, ठीक है। पदों की संख्या आपको पता चल गया। और यहाँ पे बोले गए हैं कि चार दस दो हज़ार इक्कीस को मतलब selection process is going on, मतलब चल रहा है इसका प्रोसेस, ठीक है। तो कहने का मतलब है लगातार सुप्रीम कोर्ट के जज साहब को यहाँ से देखो, ये सारी चीज़ें क्या हुआ है, ये लगातार बताते आ रहे हैं कि भैया हम लगातार ये वैकेंसी को अच्छे से क्लियर करते जा रहे हैं, मतलब वैकेंसी की कमी नहीं है। उनको मतलब ऐसा बताने की कोशिश में कर रहे हैं ये लोग कि हम तो भर्ती को लगातार करते जा रहे हैं, तो यहाँ पे कहाँ पे बात आ जाती है कि हम वैकेंसी को कंप्लीट नहीं करवाएं, कि हम जॉब नहीं दे रहे हैं बच्चों को। तो ऐसा करने के मतलब गुमराह करने की कोशिश करें तो भैया वहाँ पे जज साहब बड़े इंटेलिजेंट हैं, उनको ये सब नहीं पता है। जो जो सवाल जवाब किए हैं उस पर आपको जवाब देना होगा, ना कि उनको वैकेंसी आप गिना रहे हैं। गिना तो आप रहे हैं 2016 का, जब आपकी सरकार भी नहीं बनी थी, ठीक है। बाकी इकतालीस हज़ार आप कंप्लीट करवाएं, उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ, यही दो वैकेंसी आपकी क्लियर है। बाकी एक और जोड़ लोगे यूपीएसआई का, यूपीएसआई तो अभी कब रिजल्ट भी नहीं आया, लेकिन नोटिफिकेशन में आया था नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस, उसका भी जोड़ दोगे तब भी इनके हिसाब से जो डेढ़ लाख की बात कही गई थी, एक कंप्लीट वैकेंसी अभी इनकी नहीं हुई है और एक वैकेंसी ये निकाले हुए हैं। कुल मिला के लगातार कंटिन्यू गिना रहे हैं कि हम तो वैकेंसी लगातार करवाते जा रहे हैं, करवाते जा रहे हैं। तो भैया ये सारी चीज़ें नहीं हुई हैं। ये तो ये तो आप बताएं नहीं कि 2019 में हम भर्ती नहीं निकाले, 2020 में नहीं निकाले, ठीक है, 2021 में ये सारी चीज़ें नहीं दिखा रहे हैं कि ये, ये सिर्फ यही दिखाने, नोटिफिकेशन में यही दिखाने की कोशिश कर रहे हैं हम तो वैकेंसी बैक टू बैक करवाते जा रहे हैं। तो भैया ये सारी चीज़ें कुछ नहीं है, ठीक है, सिर्फ इन्होंने गुमराह करने की कोशिश की, लेकिन जज साहब बहुत कड़क हैं, ठीक है, जज साहब बहुत कड़क हैं, ऑन द स्पॉट फैसला आएगा, इतना याद रखना। जो सवाल जवाब किए थे इनका कोई जिक्र नामो निशान नहीं है, सिर्फ Bharti board अपनी तरफ से भैया पल्ला झाड़ लिया है, उसका जवाब दे दिए हैं, बाकायदा जो जवाब देना चाहिए बिल्कुल भी जवाब नहीं दिए हैं। इसका मतलब है अपनी तरफ से केस एकदम हंड्रेड परसेंट जो है एकदम मजबूत दिशा में है, ठीक है, एकदम मजबूत जोन में है हंड्रेड परसेंट। बस डेट आने दीजिए, ताबड़तोड़ फैसला आएगा, इतना यकीन कर लेना। जो सवाल जवाब किया गया था उसका नामो निशान नहीं है, अच्छे से इसमें जवाब भी नहीं दिया गया है, तो भैया केस जो है हंड्रेड परसेंट अभी तक एकदम सेफ है, सिक्योर है। बाकी अपनी तरफ से मतलब अपने वकील की तरफ से सारी चीज़ों को अच्छे से रीड कर लिया गया है, फाइट करने के लिए, मैदान जंग करने के लिए एकदम तैयार हैं। अपनी तरफ से जितने सारे ये चीज़ लगाया गया सारी चीज़ें, इसका भी तोड़ अच्छे से निकाल के वो लोग अच्छे से एकदम बेहतर तरीके से पूरा रीड कर चुके हैं, एकदम मैदान जंग करने के लिए तैयार हैं। आठ तारीख आने दीजिए, आठ फरवरी को सारी चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। बाकी अभी तक हंड्रेड परसेंट आप लोग सेफ हो, वैकेंसी भी आपकी सेफ है, टोटल वैकेंसी भी जितनी सारी खाली हैं एकदम सुरक्षित रखी हुई है, ठीक है। जैसे सुनवाई होगी, जैसे फाइनल आर्डर आएगा, जैसे दो हज़ार पन-, दो हज़ार सोलह भर्ती यूपीएसआई की कंप्लीट नहीं हो गई लगभग छः सात दिन में, वैसे ही ये सारी चीज़ें कंप्लीट आपकी भी होंगी। बस थोड़ा सा धैर्य बनाए रखो, डेट वगैरह कोई चेंजिंग नहीं हुई है, आठ तारीख को ही डेट है, चार मार्च को डेट नहीं ऑफिशियल आपको दिखा चुके हैं, ठीक भैया।
आठ तारीख तक वेट कर लीजिए, सारा जोन आपका कंप्लीट है। वकीलों की तरफ से सारी चीज़ें अच्छे से अध्ययन करने के बाद वो लोग साफ साफ बता चुके हैं, एकदम धैर्य बनाए रखो, बस पेशेंस बनाए रखो, डेट को आने दीजिए, उसके बाद धुआं धुआं करते हैं, ठीक है। आठ तारीख को सारी चीज़ें प्रक्रिया बहुत ही फास्ट होगी। बाकी अपडेट आपको कंटिन्यू मिलता रहेगा। अभी तक जितने बच्चे हैं अब तक सेफ हैं, वैकेंसी सेफ है, बस आपका डेट आने दीजिए, उसके बाद सब कुछ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। होपलेस बिल्कुल मत होना, कुछ दिन और बात है, उसके बाद आप लोग केस को बहुत ही आसानी से जीतने वाले हो, विश्वास कर लेना। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, जॉब आप लोग को पक्का मिलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू, धन्यवाद।